हे गाइज, आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जिसका शेयर प्राइस तो सिर्फ सात रुपये है, लेकिन ये विंड एनर्जी में कामकाज करती हुई दिखाई देती है आपको और अपने आप में अपने सेगमेंट में ये मार्केट लीडर है और सिर्फ सात रुपये का ये पेनी शेयर है, छोटी कंपनी है। इसके साथ साथ ये विंड एनर्जी के साथ साथ सोलर एनर्जी में भी प्रवेश कर रही है। अब ये सोलर एनर्जी में भी अपने प्लांट लगा रही है। तो कंपनी जो है ओवरऑल ग्रोथ कर रही है और ये तो आप भी जानते हैं कि जो हमारा ग्रीन एनर्जी होने वाला है इसमें क्या स्कोप होने वाला है। तो चलिए जान लेते हैं कंपनी के बारे में। उससे पहले यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही वीडियो आपको मिलती रहे, बेस्ट पेनी शेयर्स की वीडियो। और अगर किसी स्टॉक के बारे में आप जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में स्टॉक का नाम बताएं, हम कोशिश करेंगे कि उसके विषय में फुल डिटेल एक वीडियो बनाई जाए। देखिए कंपनी के बारे में कुछ देख लेते हैं। कंपनी का जो मार्केट कैप है सिर्फ नौ हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़ का है और करंट प्राइस है सात रुपये पैंसठ पैसे, हाई है आपका बारह रुपये और लो है पाँच रुपये बयालीस पैसे। बुक वैल्यू माइनस में है, थोड़ा सा एक नेगेटिव पॉइंट है। आर ओ सी बढ़िया है बाईस परसेंट का और फेस वैल्यू है इसकी दो रुपये की। अब कंपनी के कुछ प्रोज और कॉन्स देख लेते हैं। देखिए पहले प्रोज देखेंगे। इसमें क्या है, company is expected to give quarter, मतलब एक अच्छा रिजल्ट एक्सेप्ट इससे कर रहे हैं। और साथ ही साथ इसने अपने जो डेप्टर डे हैं ये कम किए हैं, इम्प्रूव किया है, इसमें 125 से छिहत्तर पर आ गए हैं। और देखिए इसके कॉन्स भी हैं कुछ। कंपनी है लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो और प्रमोटर होल्डिंग देखिए डिक्रीज की है लगभग आधा परसेंट। और जो इसका सेल्स ग्रोथ है ये भी माइनस में है, इसका भी कारण है एक। और साथ ही साथ देखिए जो हमारी प्रमोटर होल्डिंग है सिर्फ साढ़े चौदह परसेंट है। देखिए जो सेल्स ग्रोथ का है ये तो ये कारण है कि पहले जो है इतना एक ध्यान दिया नहीं जाता था किसी भी गवर्नमेंट के थ्रू इस पर विंड एनर्जी पर, और अब जो है हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है ये विंड एनर्जी यानी कि क्लीन एनर्जी पर ही फोकस कर रही है, तो अब इसकी सेल्स जो है बढ़ेगी, अच्छी होगी, तो आगे आने वाला फ्यूचर कंपनी का बहुत अच्छा हो सकता है। साथ ही साथ देखिए कंपनी ने जो है अभी बाय बैक का भी, सॉरी राइट इशू का भी घोषणा की थी। राइट इशू इसका आने वाला है ग्यारह अक्टूबर को। तो ग्यारह अक्टूबर के बाद कंपनी में देखिए एक तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म नहीं, आपको बहुत जल्दी ही दो से तीन महीने के अंदर ही इसमें एक अच्छी रैली आपको देखने मिलेगी। अब देखिए कंपनी के जो हैं कुछ कॉम्पिटिटर्स हम देख लेते हैं। कॉम्पिटिटर्स हैं नंबर वन पर देखिए सीमेंस और Havells India, A B B, C G power and industry. तो ये बड़ी बड़ी कुछ, कुछ कंपनियां हैं जो इसकी कॉम्पिटिटर हैं। और सोच सकते हैं आप अगर इनके बराबर पहुंच गई कंपनी तो क्या हो सकता है। भेल है, हिटैची है, तो ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां इसकी कॉम्पिटिटर हैं।
देखिए सेल्स देखेंगे कंपनी के, अब सेल्स लगातार बढ़े हैं, 600 थे, 666, फिर 655 कुछ कम हुए, 500, यहाँ तक क्योंकि कोई भी जो है विंड एनर्जी पर ध्यान देता नहीं था। फिर हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने एक 2020 के आसपास एक अनाउंसमेंट की क्लीन एनर्जी के लिए। यहाँ से देखिए सेल्स बढ़ी है 732, 955, फिर 1136, तो कुल मिला के बढ़ी है, 2400 तक गई। इस साल अभी कम है क्योंकि अभी दो ही क्वार्टर्स हुए हैं, तो दो क्वार्टर्स में भी 1300 हो गई है, तो बढ़ेगी ही आगे। बहुत अच्छी बात है कि कंपनी की जो सेल्स है वो बढ़ रही है। साथ ही साथ देखेंगे इसके प्रॉफिट देख लेंगे नीचे। देखिए पहले जो है कंपनी लॉस में थी, सारे में जगह जगह आप देखेंगे लॉस था, लेकिन इस बार जो है 2400 करोड़, 2476 करोड़ सीधे प्रॉफिट में आई है। पिछले बार के जो पिछली बार का क्वार्टर था उसमें माइनस तैंतीस करोड़ था, मतलब लॉस था, और इस बार जो है सीधे तैंतीस करोड़ से हम चौबीस सौ छिहत्तर करोड़ पर कंपनी पहुंच गई है प्रॉफिट में। लास्ट में एक बार इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हम देख लेते हैं। देखिए पहले उन्नीस परसेंट थी, उन्नीस पॉइंट बयासी परसेंट, लगभग बीस परसेंट था 2019 में। अब ये घटकर हो गया है साढ़े चौदह परसेंट, क्योंकि कंपनी जो है फंड रेज कर रही है, अपने कर्जों को कम कर रही है। अभी एक बयान आया था कंपनी की साइड से कि कंपनी जो है डेप्ट मुक्त हो जाएगी, कर्ज मुक्त हो जाएगी, तो उसी के लिए जो है बहुत प्रयास कंपनी की तरफ से किए जा रहे हैं। 1200 करोड़ की फंड रेजिंग की जा रही है और राइट इशू लाए जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ आप देखेंगे कि एक बहुत अच्छी चीज़ है कि एफआईआई ने जो है अपनी जो होल्डिंग है वो बढ़ाई है। कभी चार परसेंट हुआ करती थी लगभग, आज सात परसेंट है। और डीआईआई ने देखिए, फॉरेन इन्वेस्टर ने भी बढ़ाई है, तो डीआई ने भी अपना पिछले क्वार्टर से थोड़ी कम की है, लेकिन फिर भी अच्छी एक होल्डिंग है तेरह पॉइंट तैंतालीस परसेंट की, और पब्लिक के पास है लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट। तो ये एक अच्छी बात है कि डीआईआई और एफआईआई कंपनी में बने हुए हैं, जो कि एक पॉजिटिव साइन है कंपनी के लिए। एफआईआई और डीआईआई जो हैं कंपनी में, ये एक अच्छा साइन है कि हाँ भाई कंपनी आगे कुछ अच्छा कर सकती है। साथ ही साथ फंड रेजिंग वगैरह का काम चल ही रहा है। और जो हमारी भारतीय सरकार है, जो भारतीय गवर्नमेंट है हमारी, जो क्लीन एनर्जी के विषय में इतना कुछ कर रही है, तो उसकी पॉलिसी से भी लगता है कि कंपनी को बहुत अच्छा फ़ायदा होने वाला है। तो उसमें आप बहुत ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा साइन है इस कंपनी के लिए। तो अब जो है कंपनी का नाम देख लेते हैं। देखिए कंपनी का नाम है सुजलोन एनर्जी लिमिटेड। कंपनी का नाम है। सात रुपये पैंसठ पैसे पर अभी ट्रेड कर रही है। आज ना ही कोई लॉस है ना ही कोई प्रॉफिट। आज का चार्ट आप देख सकते हैं, यहीं पर पूरे दिन घूमता रहा। और पिछले एक हफ्ता देखेंगे तो माइनस में है, नेगेटिव है। एक महीना अगर आप देखेंगे तो इसमें भी नेगेटिव है।
लगभग लगभग बीस परसेंट। इससे आगे देख लेते हैं, देखिए एक साल में, एक साल में ये रिटर्न है, अच्छे रिटर्न है, सत्रह परसेंट के रिटर्न है। और पिछले पाँच साल का रिटर्न अगर हम देखें तो नेगेटिव ही रहेगा। लेकिन आप देखिए कि 2020 से जब से ग्रीन एनर्जी में कामकाज होना शुरू हुआ है, तब से आप देखेंगे कि ये सिर्फ एक रुपये का शेयर यहाँ था, ये देखिए, और यहाँ से अभी तक ये बहुत अच्छा रिटर्न एक दे चुका है, लगभग लगभग पाँच सौ परसेंट का। तो बहुत बढ़िया रिटर्न इसने दिए हैं 2020 के बाद। तो आगे फ्यूचर में आप एक छोटी इसमें होल्डिंग ले सकते हैं। बाकी मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ आपका। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत अच्छे अच्छे आपको पेनी शेयर्स आपको मिलते रहते हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।